नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और स्वागत करता हूं आपका इस नई वीडियो में। जी हां, आपने सही टाइटल पढ़ा है। मैंने TVF के एक पार्ट the screen patti को copyright strike भेजी हुई है और वो भी सही बात है, मैंने कोई फेक स्ट्राइक नहीं भेजी थी। तो पूरा किस्सा बताने वाला हूँ। उस वीडियो को चालू करने से पहले मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, ये वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और ये जो बेल का आइकन है इसे दबा दीजिए, क्योंकि मैं म्यूज़िक प्रोडक्शन से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। साथ ही साथ अभी मैंने अपने आप से रिलेटेड अपना एक्सपीरियंस जो मेरा म्यूज़िक प्रोडक्शन में रहा है उससे रिलेटेड मैंने एक नई सीरीज और चालू करी है। तो ये आपको हिमांशु शॉर्ट टॉक्स नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी मेरे चैनल में, यहाँ पर आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है उससे रिलेटेड वीडियो मिलेंगी। मैंने इससे पहले आर्टिस्ट कार्ड के ऊपर बनाई है और मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो बनाई हुई है जहाँ पर फ्रॉड होता है इंडिया में, तो आप देखना, वो वीडियो आपके लिए काफ़ी एक्सपीरियंस वाली रहेंगी। तो आज मैं जो बात करने वाला हूँ वो TVF का एक छोटा सा पार्ट है the screen patti, अगर आपने नाम सुना हो तो उससे रिलेटेड बात करने वाला हूँ। पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि देखो दोस्तों, मेरा इस वीडियो को मना, बनाने का मकसद कोई हेट फैलाना नहीं है, क्योंकि मैं बस आप लोगों के साथ चाहता हूँ कि मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। TVF बहुत बड़ा नाम है और ये लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अभी इनकी एक सीरीज़ आई थी, वो भी मैंने देखी थी यूट्यूब पर, मैं नाम भूल रहा हूँ, हाँ एस्पिरेंट्स नाम से जो सीरीज़ आई थी शायद वही है, वो मेरे को बहुत अच्छी लगी। ये लोग बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं और मैं इस मैटर में वैसे मैं ज़्यादा किसी की गलती नहीं मानता, इतनी बड़ी गलती नहीं मानता, आपको पूरा मैटर बताऊंगा, लेकिन आप बस हेट मत फैलाना। आप ये भी लोग आर्टिस्ट हैं तो सभी का आप मतलब थोड़ा सा आप सभी को मतलब सपोर्ट करो, ऐसा नहीं कि आप किसी को हेट फैलाओ। तो चलो अब स्टोरी पर आता हूँ। ये आप समझ गए, मैं काफ़ी नाम्स को छुपाने वाला हूँ इसमें, अभी काफ़ी जो नाम है उनको छुपाऊंगा, बस TVF और स्क्रीन पत्ती ही नाम आपको सुनाई देने वाले हैं, इसके अलावा मैं सभी के नाम छुपाऊंगा। तो देखो दोस्तों, क्या हुआ था कि TVF का जो पार्ट है the screen patti, इसको इन्होंने नया youtube channel इन्होंने चालू किया था 2015-16 के आसपास होगा शायद चालू। तो इसमें काफ़ी अच्छे कलाकार वर्क करते हैं, जैसे छोटे मियाँ बड़े मियाँ और एक और हैं, उनका मैं नाम भूल रहा हूँ, जो रवीश की रिपोर्ट में बहुत ही अच्छी एक्टिंग करते हैं, नाम भूल रहा हूँ यार मेरे को, मैंने उनके इंटरव्यू भी काफ़ी देखे हैं, लेकिन मेरे को ये तीन आर्टिस्ट बहुत अच्छे लगते थे, ये तीनों बहुत अच्छा वर्क करते थे। तो मैं इनकी छोटे मियाँ बड़े मियाँ वाली सीरीज या रवीश की रिपोर्ट या फिर baap ki adalat, अदालत, इनका एक, इनके दो तीन फॉर्मेट थे, वो बहुत अच्छे लगते थे मेरे को, मैं वो देखता था। तो इसी दौरान 2016, 17 या 18 के दौरान मैं इनकी एक वीडियो सीरीज़ थी baap ki adalat, और उसमें गेम ऑफ थ्रोन का इन्होंने स्पूफ किया था, तो वो देख रहा था।
तो अचानक क्या हुआ कि देखो मैं मैं क्या करता था, पहले मैं ऑरेंज हेडफोन म्यूज़िक पर बॉलीवुड के instrumental song के कवर वर्जन बनाता था, मतलब कवर सॉन्ग इंस्ट्रूमेंटल वाले बनाता था बॉलीवुड के। तो ऑरेंज हेडफोन म्यूज़िक का जो म्यूज़िक है काफ़ी चैनल्स पर यूज़ किया गया है, मैंने देखा हुआ है ऑलरेडी। लेकिन मैं किसी को copyright strike या क्लेम नहीं भेजता हूँ, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि यार एक आर्टिस्ट है और एक आर्टिस्ट को आर्टिस्ट की मदद करनी चाहिए। अब आप ये मेरी बात को लेकर ऐसा मत करना कि आप मेरे ऑरेंज हेडफोन म्यूज़िक पर जो चैनल पर जो भी सॉन्ग डले हुए हैं उनको आप यूज़ करने लग जाओ और बोलो कि हिमांशु भाई ने बोला हुआ है कि स्ट्राइक नहीं भेजूंगा। देखो नेचर टू नेचर डिपेंड करता है, अगर कोई कॉमर्शियली यूज़ कर रहा है तब भी मैं स्ट्राइक दे सकता हूँ, लेकिन ये सब चीज़ें दूसरी बात है। लेकिन मैं अगर एक आर्टिस्ट है वो सच्चे दिल से अपना काम कर रहा है तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उनको सपोर्ट ही करूँ। तो काफ़ी लोगों ने यूज़ किए हुए हैं, बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर भी हैं जिनका नाम मैं आपको बताऊंगा आगे आने वाली वीडियोस में, सीरीज़ में, जिन्होंने मेरे इंस्ट्रूमेंटल यूज़ किए हुए हैं और उन्होंने मेरे को नाम भी नहीं दिया हुआ है, क्रेडिट भी नहीं दिया हुआ है। तो देखो दोस्तों, मैं ये सोचता हूँ कि अगर आप किसी आर्टिस्ट को क्रेडिट दे देते हो तो उससे क्या है कि एक ऐसा तो नहीं है क्रेडिट से पैसा मिलता हो। डिस्क्रिप्शन में अगर आपने उसका नाम दे दिया कि छोटे से पार्ट में भी अगर उसने काम किया है तो उसका दिल बहुत खुश होता है और वो आपको दुआ देता है, जिससे आप लोगों को भी अच्छा फील होगा और सभी को अच्छा फील होता है, मतलब किसी को बुरा फील नहीं होता है। तो मेरे साथ क्या हुआ कि गेम ऑफ थ्रोन्स का जब मैं वो स्पूफ देख रहा था baap ki adalat का, तो उसमें बीच में मेरा इंस्ट्रूमेंटल प्ले हुआ। तो मेरे को पहले तो मैं हेडफोन पर सुन रहा, अब होता ही है कि कभी कभी यहाँ पर मेरे एरिया में, भरतपुर में, जयपुर में ऐसा भी होता है कि जो ऑटो वाले भी होते हैं ना, वो भी जैसे कोई बिल्डर का एडवर्टाइजमेंट कर रहा है तो बीच बीच में मेरे इंस्ट्रूमेंटल मेरे को सुनने में मिल जाते हैं, तो मैं उनको भी कुछ नहीं बोलता। या फिर जैसे रेस्टोरेंट होते हैं उधर भी मेरे इंस्ट्रूमेंटल प्ले होते रहते हैं, तो मैं किसी को कुछ नहीं कहता। लेकिन वो लोग क्या करते हैं, रेस्टोरेंट वाले मेरे youtube channel को ओपन करते हैं और वो वो ही अपने एलईडी पर लगा देते हैं, तो उसमें विजुअलाइजेशन भी हो रहा होता है, तो उसमें मेरा नाम भी दिख रहा होता है, तो मैं उनको कुछ नहीं कहता। मैं शादियों में भी जाता हूँ तो मेरे को मेरे इंस्ट्रूमेंटल सुनने को मिलते हैं, तो मेरे लिए मतलब ये इतनी बड़ी बात नहीं है। मैं, मैं समझ सकता हूँ लोग बाग पैसा बचाने के लिए भी ऐसा करते हैं। तो गेम ऑफ थ्रोन्स का जो वो स्पूफ था उसमें मेरा इंस्ट्रूमेंटल मेरे को सुनाई दिया। पहले तो मैंने सोचा कि यार कोई बाहर एडवर्टाइजमेंट के लिए निकल रहा होगा, कोई ऑटो वाला, उसके में प्ले हो, हो रहा होगा, तो वो <laughs> लेकिन बाद में पता चला कि वो वीडियो में ही प्ले हो रहा था। मैंने सोचा कि पापा प्ले कर रहे होंगे, दूसरे रूम में बैठे हुए हैं, लेकिन पापा भी नहीं थे उस टाइम, पापा अपने जॉब पर गए हुए थे। तो मेरे को पता चला कि वो वीडियो में ही है। अब यार मैं हैरान रह गया क्योंकि मैंने the screen patti की जो वीडियो है मैं काफ़ी टाइम से उनको फॉलो कर रहा था, बड़े मियाँ छोटे मियाँ खासकर, यार कितने अमेजिंग लोग हैं यार, ये एक्टिंग बहुत अच्छी करते हैं। देखो एक्टिंग और इनके स्किल्स को मैं एक साइड रखने वाला हूँ, बहुत अच्छा वर्क करते हैं। तो लेकिन मेरे को लगा कि यार इन्होंने मेरा काम किया है तो इन्होंने मेरा काम में लिया है मेरा, तो इन्होंने मेरा नाम भी दिया होगा। तो देखा तो वहाँ पर म्यूज़िक में किसी और का नाम लिखा हुआ था।
तो मेरे को थोड़ा सा अजीब लगा कि यार इन्होंने एटलीस्ट मेरा नाम देते तो हो सकता है मेरी व्यूअरशिप और बढ़ती थोड़ी सी, या फिर नहीं भी बढ़ती तो मेरे को खुशी तो होती कि यार मैं अपने मम्मी पापा को दिखाता कि देखो यार कितना बड़ा चैनल है, उस पर मेरा काम यूज़ किया है इन लोगों ने, तो मेरे को नाम भी दिया है, मेरे को क्रेडिट दिया है। तो लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, मेरे को थोड़ा ख़राब भी लगा। तो मैंने अपने दोस्त से बात करी, मैं कहा कि यार देखो यार ऐसा हो गया, मेरा मेरा काम भी लिया उन्होंने और मेरे को नाम नहीं दिया और दूसरे का नाम लिख रखा है। हालांकि इस वीडियो का, जिस वीडियो के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ, वो अभी the screen patti के चैनल पर अब अवेलेबल नहीं है, तो अभी काफ़ी और लोगों ने भी अपलोड करी हुई है। तो उस वीडियो के लिंक विद टाइम स्टैम्प मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। वो किसी और के चैनल पर होगी, लेकिन आपको ये जो भी आर्टिस्ट हैं TVF के, वो आपको उसमें एक्टिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो वो भी बताऊंगा क्यों हटी वो वीडियो वहाँ से। तो मैंने copyright strike भेज दी TVF के स्क्रीन पत्ती के चैनल पर। तो शाम को या अगले दिन उनका उनके एक एम्प्लॉय ने मेरे को मैसेज किया और उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या दिक्कत हुई आखिर, ये copyright strike मैंने उन्हें क्यों भेजी है। तो मैंने उनको पूरा मैटर डिटेल में बताया कि ये मेरा इंस्ट्रूमेंटल है जिसको मैंने अपलोड किया हुआ था अपने चैनल पर और आप लोगों ने ये यूज़ किया है बिना मुझको क्रेडिट दिए। तो मैं आपको पूरी बातें तो नहीं बताने वाला। तो उन्होंने पहले तो मेरे को ये बोला था, क्योंकि पूरी बातें तो बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी। पहले उन्होंने बोला कि यार आप ये सॉन्ग आपने इंस्ट्रूमेंटल कवर सॉन्ग बनाया तो इस पर आपका भी राइट नहीं है। तो देखो सही बात है, इंस्ट्रूमेंटल कवर सॉन्ग पर हंड्रेड परसेंट मेरा राइट भी नहीं होता है, लेकिन मैं अपने वर्क, मैंने भी उसमें कुछ ना कुछ वर्क किया है इंस्ट्रूमेंटल में, मैंने वो पूरा प्रोड्यूस किया था, है ना। तो एटलीस्ट आप लोग यूज़ कर रहे हो तो आप ओरिजिनल जो कंपोज़र है जिसने जो ओरिजिनल सॉन्ग को कंपोज किया प्लस मेरा, तो ये आप लोग नाम दे सकते थे। मैं ये थोड़ी मना कर रहा हूँ कि आपको ओरिजिनल कंपोज़र का नाम नहीं देना चाहिए था, लेकिन जिस जिसका वर्क है आपको उसका क्रेडिट एक बार देना चाहिए था। तो फिर लेकिन मैंने उनको बोला कि देखो आपको नाम भी, मैं आपसे कुछ पैसे की डिमांड करने के लिए मैंने आपको स्ट्राइक नहीं भेजी है। मैंने उनको एक बात क्लियर लिखी थी, मैं नहीं चाहता कि आप मेरी कोई भी पैसे में हेल्प करो, और एक तो मैं ये चाहता हूँ कि आप उस वीडियो से अर्निंग नहीं करो। ये मैंने उनके साथ रखी थी क्योंकि मेरे को बहुत बुरा लगा था कि उन्होंने मेरे ऊपर उन्होंने मेरा क्रेडिट नहीं दिया था। तो एक तो आप इससे अर्निंग नहीं करो, दूसरा आप जो मेरा नाम आपने नहीं दिया है आप उसको मेरा नाम दो, और प्लस आप किसी और आर्टिस्ट की भी मदद करो, ये मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ। मतलब भले ही मेरी हेल्प, अब देखो उनकी वीडियो जितने मैक्सिमम व्यू ले सकती थी उन्होंने ले ली ले लिए थे। जब मैंने देखी थी वो शायद पंद्रह बीस दिन बाद या एक महीने बाद देखी थी वो वीडियो, तो उन्होंने मैक्सिमम व्यू ले चुकी थी उनकी वीडियो। तो मैंने बस ये बोला कि आप अब आगे बस यही करना कि आप एक ये दो तीन कि आप तो एक तो वीडियो को मोनेटाइज मत करना, दूसरा आप मेरा नाम डिस्क्रिप्शन में देना, और तीसरा अगर आप किसी की मदद करते हो तो आप मदद ज़रूर करना आर्टिस्ट की, जो कि तीसरा पॉइंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि चलो मेरी मदद नहीं हो पाएगी लेकिन किसी और की मदद होगी तो मेरा काम बन जाएगा, आप नए आर्टिस्ट की मदद करना। तो उन्होंने मेरे को स्क्रीनशॉट भेजा एक कि उनकी उस वीडियो पर पहले से ही किसी और का copyright claim आया हुआ था। अब उन्होंने किसी और का भी किया होगा यूज़, तो उसका copyright claim आया हुआ था। तो दूसरा था कि उन्होंने मेरा नाम डाल दिया। तीसरा उन्होंने जो बोला कि हम नए आर्टिस्ट की मदद करते रहते हैं और सब चीज़ें हम दूसरे नए आर्टिस्ट के लिए बहुत हेल्पफुल रहते हैं, हम उनको प्रमोट करते हैं, हम उनका जगह देते हैं अपने काम में। तो मेरे को अच्छा लगा और वो एम्प्लॉय भी मुझसे Facebook पर जुड़ गया। तो सब चीज़ें सॉर्ट आउट हो गई। मैंने फिर उनसे और कुछ डिमांड नहीं करी और मैंने अपना copyright strike थी वो मैंने वापस ले ली। तो ये यहाँ पर मैंने फिनिश किया था अपना मैटर। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि यार मेरे को लगा कि यार ये लोग बहुत अच्छे हैं और ये लोग दूसरों की भी मदद करते हैं। करीब साल दो साल बाद मैंने अपना Orange Headphones म्यूज़िक पर अपने दोस्त परिचय के साथ मैंने वीडियो सीरीज चालू करी थी। तो उसमें हमने क्या किया था कि एक वीडियो बनाई थी, एक शॉर्ट मूवी बनाई थी, जो मैंने आपको शायद लाइव में गया था तब मैंने आपको दिखाई थी। तो हमने एक शॉर्ट मूवी बनाई थी, तो मैंने उसी एम्प्लॉय को मैसेज किया। मैं, मैं हमारे क्या था, वीडियोस पर व्यू नहीं आ रहे थे उस टाइम बिल्कुल भी। तो मैं सभी जगह तलाश रहा था कि कोई हमें थोड़ा सा एक किक दे दे हमारे वीडियो पर, जिससे हमको शुरुआत में थोड़ा सा बेटर व्यू मिल जाए। तो मैंने उनको बोला कि यार मेरी नज़र में, मैंने अपने दोस्त को बोला जिसके साथ वो वीडियो सीरीज में कर रहा था कि यार मेरी नज़र में है तो सही the screen patti वाले, तो मैं उनसे बात करता हूँ, अगर वो अपने कोई भी सोशल मीडिया हैंडल से अगर उनको वीडियो अच्छी लगती है, ये भी बोला था मैंने, अगर उनको वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर कर दें तो बढ़िया है और हमें एक बेटर स्टार्ट मिलेगा। तो मैंने उसी एम्प्लॉय से फिर बात करी कि यार मेरे को आपकी मदद की ज़रूरत है, अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ अगर आप शेयर कर पाएंगे तो हमारे लिए बहुत बेहतर होगा। और मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आपको हमारी आगे वाली सारी वीडियो शेयर करनी पड़ेंगी, कुछ भी नहीं मैंने ऐसा बोला। मैंने बस बोला कि आप बस ये वीडियो देख लीजिए, अगर आपको अच्छी लगती है तो ही आप शेयर करें तो बेहतर होगा। तो उन्होंने बोला कि हमारी कंपनी की ये कोई पॉलिसी नहीं है कि हम दूसरे आर्टिस्ट की वीडियो शेयर करें। तो मेरे को थोड़ा सा अजीब लगा कि ये लोग ने पहले तो मेरे को बोला था कि हम नए आर्टिस्ट को जगह देते हैं, हम नए आर्टिस्ट को प्रमोट करते हैं, तो उन्होंने बोला हुआ था, तो मेरे को थोड़ा सा अजीब लगा। तो और प्लस वो बोलने लगे कि हमने तुम्हें जो कमिटमेंट दिया था, तुम्हारा हमने नाम दिया वीडियो में, उससे तुम्हारा प्रमोशन हुआ है। दोस्तों उस वीडियो से मेरा कोई प्रमोशन नहीं हुआ।
क्योंकि उनकी वीडियो जो मैक्सिमम व्यू ले सकते थे वो उन्होंने ले लिए थे। और उसके बाद ऐसा नहीं है कि मेरे चैनल पर उनकी वजह से कुछ मेरे सब्सक्राइबर बढ़े हों। आप जो मेरे उस दौरान उन, उन्होंने जब से नाम दिया है उसके बाद मेरे चैनल की ग्रोथ देखोगे तो वो वही थी जैसी पहले, जैसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि मेरी जो सब्सक्राइबर की जो रेट थी Orange Headphones म्यूज़िक पर उसमें एक ग्रोथ आ गया हो, ऐसा कुछ नहीं था। तो मेरे को पता था कि वो दूसरा जो मैंने पॉइंट रखा था उससे मेरी कोई हेल्प नहीं हुई थी जो उनके सामने मैंने दूसरा पॉइंट रखा था। तो लेकिन मैंने कहा कि यार आप, मैंने आपको अलाउ किया था, आप एक बार कंसीडर तो करके देखो, एटलीस्ट अपनी कंपनी में बात तो करके देखो। तो बस यही बात हुई थी। फिर उन्होंने बोला कि आप हमें ब्लैकमेल कर रहे हो, उन्होंने ये वर्ड यूज़ किया कि आप हमें ब्लैकमेल कर रहे हो, तो मेरे को काफ़ी गलत लगा। उसके बाद मैंने उनसे बात नहीं करी और मैंने उनको रिप्लाई, उनसे बस यही मेरी लास्ट हुई थी कि जब उन्होंने ब्लैकमेल वर्ड यूज़ करना चालू कर दिया और हमने आपको जो आपका प्रमोशन किया है और वो उससे हमने आपकी पूरी भरपाई कर दी है, उन्होंने बाकी सब चीज़ों को तो भूल ही गए कि मैंने उनके सामने तीन शर्तें रखी थी। तो ये मैं आपको जो न्यूट्रल बात बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि इसमें मैं अपनी गलतियाँ छिपा रहा हूँ या फिर उनकी गलतियाँ ही बता रहा हूँ। तो ये हमारी बात हुई थी। उसके बाद उन्होंने वो वीडियो अपने चैनल से हटा दी क्योंकि उन्हें ये डर था कि मैं दोबारा copyright strike नहीं भेज दूँ। हालांकि मैं कोई copyright strike नहीं भेजने वाला था क्योंकि मैं उनका काम की रेस्पेक्ट करता हूँ। अभी TVF aspirants जिस सीरीज़ की मैं आपसे बात कर रहा था, शायद यही नाम है उनका, उनकी जो सीरीज़ मैंने लेटेस्ट देखी थी, तो मेरे को उसका वर्क बहुत अच्छा लगा। तो देखो ये तो बातें अलग हैं कि आपके साथ क्या हुआ या क्या आपने उनके साथ किया, लेकिन मैं आज भी उनके वर्क की इज्जत करता हूँ। एक तो जो रवीश की रिपोर्ट करने वाले हैं TVF एस्पिरेंट में भी थे वो वो और छोटे मियाँ बड़े मियाँ, ये तीन आर्टिस्ट मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं। मेरा मन था कि यार मैं इनसे भी कभी बात करूं, और मैं चार एक बार तो मेरे मन में ये आई थी copyright strike हटाने के बदले मैं इन तीनों का इंटरव्यू ही ले लूं कि आप मेरे को इंटरव्यू का दे दो एक्सेस और मैं अपने चैनल पर वो वीडियो डालूंगा, तो इससे मेरा चैनल प्रमोट हो जाता। लेकिन नहीं, मेरे को ये सही नहीं लगा यार, इस तरीके से नहीं यार, ये सब तरीका सही नहीं है कि अपना चैनल पर ग्रोथ भी इसी तरीके से पाओ कि जो उनके इंटरव्यू आर्टिस्ट का और वो मान भी जाते क्योंकि उनके लिए इंटरव्यू देना copyright strike हटाने के लिए, क्योंकि उनके चैनल पर ऑलरेडी एक copyright strike आई हुई थी जो उन्होंने मेरे को बताया था, तो दूसरी थी एक और आती उनका चैनल बंद हो जाता। तो मेरे लिए कोई मतलब उनके लिए कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं होती और मेरा भी चैनल ग्रो कर जाता। लेकिन मेरे को सही नहीं लगा वो कि मेरा चैनल भी उस कंटेंट के लिए नहीं था, मेरे चैनल पर इंस्ट्रूमेंटल आते थे, तो मैंने वो नहीं किया। लेकिन आज भी मैं आप लोगों से ये कहूँगा कि देखो किसी के इसमें मैटर में मैं कोई इतनी बड़ी गलती किसी की मानता नहीं हूँ। हाँ, उन्हें क्रेडिट देना चाहिए था जो उन्होंने नहीं दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
और ऐसा काफ़ी लोग करते भी हैं। और मैं बस ज़्यादातर उन्हीं लोगों के पास copyright strike भेजता हूँ जिन्होंने मेरे नाम, मेरे काम की जगह अपना नाम लिख दिया है, तो मैं उन लोगों को भेजता हूँ। अभी भी ऐसा होता है, मैं उन लोगों को भेज देता हूँ। कई बार ऐसा भी होता है कि उन्होंने किसी का भी नाम नहीं दिया दिया हुआ है, तब भी मैं स्ट्राइक नहीं भेजता। लेकिन ये है कंडीशन टर्म टू टर्म। कई लोग ऐसा ही कर रहे हैं कि मेरा काम ही एग्जैक्टली अपना कुछ जोड़ ही नहीं रहे, मेरे इंस्ट्रूमेंटल्स को ही अपने चैनल पर डाल रहे हैं और अपना चैनल चला रहे हैं। तो मैं ऐसे भी अलाउ नहीं करता हूँ उनका कोई भी कंटेंट हो। ऐसे बॉलीवुड में, ऐसे यूट्यूब के काफ़ी अच्छे एक वीडियो सीरीज बनाते हैं, काफ़ी अच्छे यूट्यूबर हैं जिन्होंने मीम्स और ये सब फ़नी वीडियोस बनाते हैं, तो उनका नाम मैं बोल रहा हूँ, मैं उनके बारे में भी आपको बताऊँगा। उनके ऊपर मैंने कोई एक्शन नहीं लिया है, तो वो शायद दिल्ली से रिलेटेड है यूट्यूबर। तो उन्होंने भी मेरे इंस्ट्रूमेंटल यूज़ किए हुए थे, लेकिन उन्होंने मेरा नाम नहीं दिया और ना ही उन्होंने म्यूज़िक में किसी और का नाम दे रखा, तो मैंने उनके ऊपर भी copyright strike नहीं भेजी। मेरे को पता है कि वो लोग मेरा यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया। तो मेरा ऐसा फितरत में नहीं है कि मैं बस, मेरे को बुरा तब लगता है जब मेरी, मेरे काम पर मेरी जगह किसी और का नाम दे रखा होता है, जो कि TVF में उस टाइम हो रहा था। तो ऐसा नहीं है कि उस पूरी सीरीज में मेरा ही नाम, मेरा ही काम था, मेरा एक छोटा सा पार्ट था, और भी उन्होंने किसी और के भी म्यूज़िक लिए हुए थे और हो सकता है उन्होंने अपना भी प्रोड्यूस कर रखा हो, लेकिन मेरा नाम उस काम के लिए देना चाहिए था जो नहीं दे रखा था। तो बाकी दैट्स ऑल, यही था। तो ये एक छोटी सी स्टोरी थी, आई होप आपको इससे कुछ एक्सपीरियंस मिला हो। और बाकी मैं ये कहूँगा कि यार आर्टिस्ट अगर आपका कोई भी यूज़ कर रहा है, आपको सही तरीके से नाम दे रहा है, तो थोड़ा अलाउ करो, क्योंकि यूट्यूब पर भी अभी सर्वाइव करना इतना ईजी नहीं है। तो मदद करो दूसरों की, क्योंकि आप दूसरों की मदद करोगे तो हो सकता है दूसरा या ऊपर वाला आपकी मदद करे। तो दूसरे से तो एक्सपेक्ट मत करो फिलहाल मदद की, लेकिन ऊपर वाले से ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर आपने किसी की मदद करी है तो देर सवेर आपको ऊपर वाला ज़रूर मदद करेगा। तो इसी गुड नोट के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म करना चाहता हूँ। और किसी के लिए भी कोई हेट मत रखना, वो लोग मुझसे अच्छा, मुझसे बहुत गुना अच्छा वर्क कर रहे हैं। तो प्यार बरसाओ सभी जगह, हेट मत रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।